कि इसे नरख कहते हैं फिर दुपारा से यूनियों में डाल दिया जाओगे 84 लागियों नहीं होती है और बच्चा जब गरवस्ता में होता है तो प्रभू से कहता है कि प्रभू मुझे कैसे भी इस नरख से पार कर दो आपका इतना बजन करूंगा कि पुर्ण रपी जनम पुनरपी मरनम पुनरपी जननी जठ रेशेनम जो बार बार जनम लेते हैं एस जनम मरन के बंदन से छूट जाओगा भार आता है फिर सब को गूल जाता है फिर इसी मोंबाया में लग जाता है इसले का आए पेनाटी किर्टो सीथी जेल है कभी पैशिंजर कभी मेल है जोग की बंदो भी आरे को रेल है कभी पैशिंजर कभी मेल है आगे सुनों तौनों हाथ उपर फिर और तालीब जात करें साथ दीजिये पुलिस अचिदानंत भगवामाने की यात्री जो चड़ते और उतरते हैं सुक दुखवी आते और जाते हैं कब तक कान्हा के शिगनल का ये खेल है कान्हा के शिगनल का ये खेल है कान्हा के शिगनल का ये खेल है काभी पैशिंजर कहीं मेल है काभी पैशिंजर कहीं मेल है जीवन दोड़िया एक रोड़ी ने है ताभी पेशिंजरे कभी रिटने सुख दुख की पड़री पे दोड़ी लगाती है मन्दिल तक हम को ये पहुचाती है हाँ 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 सुख दुख की पड़री पे दोड़ी लगाती है साथों का इसमें जब तक तेल है कभी पैसिंजर कभी मेल है तो मता कुंती भगवान से किसन से कह रहे हैं कि दुख आएंगे तो भगवान की इसमर्की बनी रहेगी याद बनी रहेगी आप माता हैं सोचो अगर आपके वो थोड़े से लेट हो जाएं तो क्या करते हैं लाद करते हैं ना तो माता कुंती भी कह रही है और सच पूछा जाएं उन्हें दुख नहीं मांगा सबसे बड़ा सुख मांगा उन्हें पता था ये जीवन कितने दिन का है दस बीस पचास सो वड़ जी लेंगे जादा ज्यादा उसके बाद तो एक लिमिट है जीने की तो मनने के बाद सच पूझा जाए तो प्रहूपद को प्राप्त हुई हो तो ऐसा ही भाव रखना चाहिए और तुल्ची बावा ने भी रामचरत मानस में का है और हनवान जी बोल रहे हैं कि कहनो मंते बेपते प्रभु सोई कहनो मंते बेपते प्रभु सोई जब तब वाजन ना सुमरन होई जब तब वाजन ना सुमरन होई अनवान जी कहते हैं जब तक दुख नहीं आएगा तब तक शुमरन नहीं होगा तो ऐसा प्रयास करें कि दुख हो या सुख हो सदेव प्रभु का इस्मरन करते रहे प्रभु का ध्यान करते रहें अब झाद मुझा क्रिशम कहते हैं कि मेंग पंडवो को जो बड़ाइन देना था दे दिया इक सर्जन से और मिलना है उनको भी मैंने इनने बचन दिया हूँ कौन है भीषम पितामा उनको एक्षा मृत्यू का वर्दान है, जैसे मृत्यू चाहें, वो मर सकते हैं, लेकिन उन्होंने प्रभू से मांगा था कि प्रभू को देना ही चाहते हो, तो बस इतना दे देना, कि जब मेरे प्राण निकल रहे हो, आप सामने देना, इसमें भी प्रभू ने लीला रज्दी थी, पता है कैसे, महभारत का एक सुंदर सी कताए मैं आपको शुनाता हूँ, जब कौरव और पांडवों को युद्ध हो रहा था, तो पांचाली भगवान स्रीक्रिशन के पास आई, और भगवान स्रीक्रिशन PANCHALI को ले करके, और ऊपउर्व सिवर में जा पहुचिय रात्री के सब, भगवान स्रीक्रिशन PANCHALI के वाहर ही ख़ड़े हो गए, पांचाली ने जाकर कि बश्रेंपितामा की चड़नों में प्रणाम किया, कि मैं आपको प्रणाम करती हूं तो के दिया अखन ने सो भाग गवती भाग और जब मुड़के देखा ये तो पांचाली है तो कूछ लेगे तुमारे साथ में कौन आया है देखा कि सिवर के भार टेंट में से तब मुख में से भगवान सीक्ष्णिक के पैर देख रहे थे और कहा कि गोवें तो महां क्यों चुके वह हो जारा सामने तो आओ और कहा कि भीश्म पिता मां आज आप पांचाली को अखंड सोभाग वती भव का आसरवाद दे चुके हो और एक तरफ आप धर्म युद्ध कर रहे हो अब क्या करना है तो बीश्म पिता मां कहते हैं कि मै मैं आपको अपनी मृत्यू का रहसे बताता हूं आप से कंडी को खड़ा कर देना और मैं अर्जुन पर बांड नहीं चला पांगा अर्जुन मेरे पर बांड चलाएगा और मैं मुर्चित हो जाओंगा तो ऐसा ही हुआ और भगवान स्रीक्रिशन के कहा कि प्रभू मेरे एक्षा है जब मेरे प्राण निकल रहे हों आप सामने आ जाना तो भगवान स्रीक्रिशन कहते हैं अब विश्मी पितामा के साथ चलना चाहिए दर्मराज युदुष्टर को उपिदेश दिया नहीं समझे वहने क्यों क्यों नहीं लगता है क्रिशन तो मेरा भाई है और मेरे से छोटा है एक बात बता दूं आपको ग्यान अर्जित करन सब्सक्राइब तो प्रभू ने ग्यान दिया नहीं समझे और वही जब मावारत की युद्ध में अर्जुन को दिया तो उनकी समझ में आ गया क्यों कि वह गुरु भाव रखते थे कोई भी आप ग्यान अर्जित कर रहे हो आपके सामने कोई भी सज्जन है चोटा ही क्यों नहीं हो कुछ ग्यान मिल रहा है तो ले जिना चाहिए कि तो कैदिया ठीके प्रभू अंतिम समय आप मेरे सामने रहना उदर युदिष्ट्र से कह दिया कि क्यों चिंता करते हो आपके भाई गुजर गे तो क्या हुआ आप राजपार्ड समालो कहते हैं इस राजपार्ड को कैसे समालो तो इतनी हत्याएं होई है तो भगवान श्रीक्रिशन कहते हैं युद्धिश्टर ऐसे नहीं मानेंगे इनको विश्म पितामा के पास लेके जाना पड़ेगा उनकी अंदर ब्राजमान होकर बोलूगा मैं लेकर उनसे बलूगा और जैसे ही 55 पांचाली विश्म पितामा के प प्रिणाम किया और गोविंद कहते हैं कि विश्म पितामा देखो आपके जो पांच यो पांडव है इन्होंने हस्तनापर और इंद्र प्रस्त पर विजय प्राप्त कर लिए है और आज आप से मिलने आये हैं आप इनको आसिरवाद दो इनको उपदेश दो तो विश्म पि व्यक्ति है उसकी साहता करना और तो और आपके समर्मने किसी की इजट लुट रही हो किसी को बेजित किया जा रहा हiau कि किसी की लाज जा रही है हो आप समट है बचाने में तो बचाना नहीं बचा सकते तो वहाँ से बाग जाना इतने महीं पांचली क्यूंच्य आ गए बिश्ण पितामा कहते हैं बेटी तुम क्यों हस रही हो ना ना बिश्ण पितामा ऐसी हसी मुक्षे निकल गई कहलें कि बेटी कुस तो बात है मुझे बोलो ना मैं ये बोज लेकर के नहीं मर सकता मुझे एक्छा मृत्यू का बर प्राप्त है और 40 दिन तक मैं इस बाणों की सहियां पर लेटा हुआ हूँ कुछ शित्री की रण भूमी में 40 दिन तक बाणों की सहियां में लेटे हुए थे पेटी बोलो ना जो मन के अंदर जिग्यासा है वो कहो मैं ये पाप लेकर के नहीं मर सकता तो पांचाली कहती है कि विश्म पितामा एक वो दिन था याद करो जब द्रियोगन ने मेरा चीर भरण करना चाहा और कहा कि इसको निर्वस्तर करके मेरे जंगा पर बिठा दो उस समय मैंने सबसे गवाल लगाई उस सबामे विश्म पितामा आप भी थे दृष्ट राज भी थे गृू करब पाचाहा भी थे गृृ ना चाहर कि मार्ण भाव थे सब थे किषने में मैं इमेदीर साहता नहीं करी उस दिन आप कहाँ से ले गए थे आज उपदेश दे रहे हो वो तो सुक्र है मेरे कनया का कि मेरे कनया ने मेरी लाज बचा ली जब चीर हरन हो रहा था तो दोपती ने एक हासे साड़ी के पल्लू को पकड़ा हुआ है एक हासे कनया को पका रही है कि कनया आज तो मेरी लाज तुमारे हाथ में है, तो रुकमणी जी कहती है, जाते क्यों नहीं हो, आपकी दाशी आपको बुला रही है, कनिया कहते है, नहीं जाएंगे, तो अन्हें क्यों, बहन equip कि, एक हाथ जाडी पकड़ी होई है और एक आशी हमें बुला रही है इसका मतलब है कि संसार वालों में अभी भी उसे आसा है कि पांच्व फंडम मुझे बचा लेंगे दृष्टिराज मुझे बचा लेंगे बीस्म पिता में बचा लेंगे को द्रॉना चार मुझे बचा लेंगे और दुसासन ने जोड से जटका मारा दूसरा हाथ भी उठ गया तो गोविंद कहते हैं अभी जाएंगे जब तक पूल संबर पन नहीं होगा तब तक गोविंद नहीं आएंगे तभी तो कहते हैं दोनों हाथ के उठाई जाते हैं तो विश्म पेटा मा कहते हैं कि बेटी मैं तुम्हारा गुनागार हूं मैं इस्विकार करता हूं लेकिन आज मैं इन वाणों की सहियां पर हूँ आपने देखा देख रही हूं बेटी मेरे सरीर से रख भह रहा है ये रख पता है क्यों भह रहा है क्योंकि इस रख में उस पापी द्रियुधन का अन्य है मैंने उसका अन्य खाया है उसकी बफ़ादारी के लिए मैंने वो का रक्त था वो निकल चुका है तो द्रोप्ती कहती है बिश्म पितमा च्छमा करना मेरा धे आपकी आत्मा को ठेस पहुचाना नहीं था तो सवाल जब और होने लगे तो भिश्म पितमा कहते हैं अब चुप रहो वंड़मो को चुप कर दिया और कहा कि अब मेरी और गोविन्द की वार्दलाभ होंगे तो भिस्म पितामा कहते हैं कि कनया मुझे वो दिन याद है कि जब मैंने प्रतिग्या करी थी कि जो ना हरी सस्त्र गहाँ हूँ तो ला जो गंगा जनिनी को अगर मैंने हरी शे प्रभूश शे सस्त्र नहीं उठवाया तो मेरा नामी भिस्म पितामा नहीं जब महावाद का युद्ध हो रहा था तो बिश्म पितामा बाणों पे बाण सोड़े जा रहे थे एक दो माण तो भगवान कृष्ण की बाजू पे दिया और ये का तो उनके उपर से निकल गया तो भगवान से क्रिश्ण के तो अरजुन क्या करते हो बचाओ अरजुन बचाओ ये बुड़ा बाबा तो कमाल कर रहा है माड़ देगा तो अरजुन कहता है ये बिश्म पितामा है इनका नाम इनसे युद्ध कन्ना कोई मामूली कहले है क्या तो भगवान क्रिश्ण ने देखा ये तो माड़ देंगे तो रध का पईया पड़ा हुआ तो उसको ले करके ऐसे उठाया और विश्म पितामा कहते थे कन्हिया लो आ गया यही तो चाहता था मुझे माड़ दो मैं और कुछ निच्ची माड़ तो यही तो चाहता था कि आपकी प्रिश्वी क्या टूटे और यहां पर भगवान ने एक भक्त की खात्र अपनी प्रिश्वी कापनी लग गई उत्री ने प्रिश्वी को समझाया आप बिलकुल शिंदा मत करो एक भगवान की खात्र एक भ कि गोविंद आपने भक्तों के लिए अपनी प्रतिक्या भी तोड़ जी मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं मैं आपको अपनी पुत्री भेट करना चाहता हूं पुत्री बढणब कहते हैं इन्होंने साधी कब कर ली यह तो को रहे थे मैंने कहने लगे जो मती रूपी पु प्रभुपद को प्राप्त हो गए बुझी वक्त बद्सर भगवाने की जय तो सुझी कहते हैं विश्यों मैं आपको बारे में अध्या के तरफ लेके चलता हूं अब भगवान स्री कृष्ण पंडवों से विदा लेकर करके अपने द्वारिका को गवन कर रहे हैं द्वार तो राजोचित विदी से उनका श्वागत किया हुग गया उनके ऊपर पुष्वादी वड़साए गए और भगवाएं कृष्ण जैसे ही अपनी द्वारिका में आये सभी द्वारिका ववासी वड़े हरसो लास से प्रिफुलित हो गए और भगवान ने आते ही अपने मात पिता की चड़्णों में नमन किया वहस्देव जी और माता द्रोक्ती के चड़्णों में दंडवत हो गए और होना भी चाहिए कि अभिवादन शीलश्य निद्यम्रद्धों विशेवन चत्वारी तस्षेवडधंते आयर विद्ध्या यशोवलम याने कि गुजरुगों कि अपने माता पितां को ग्रहमणों के चड़्णों में नमन करने से चार चीज़ बढ़ती हैं आयो विद्ध्या यश और वल्व यह सास्त्रोक का कहना है तो मतदेव की कहते देखो तुसरी मेरा पुत्र इतना बड़ा राजा है फिर भी मेरे को अपने संस्कार्णों को न परी बात नहीं है कमाओ कि कुम महल दो मेले खुब खड़े करो लेकिन अपने संस्कारों को मत भूलो कि संस्कार कब बूले जाते हैं जब हमारे पास पैसा आ जाता है पैसा आ जाता है तो हमारे संस्कारों में अभाव आ जाते हैं अभाव आ जाते हैं तो हम अपने संस्का मिलें इस बात है करो में नहीं करता बहुत नहीं करता है लेकिन ऐसे बोलो कि कर से करम करो विदिनाना मन राको जां पर पाने धाना तो अपने शंसकारों को नहीं भूलना जी ये भगवन ये शमजा रहे हैं तो सुग्दिव जी से जो सौनकादी रिशी हैं वो कहते हैं कि आप परिक्षित के बारे में बता रहे थे हाँ मैं परिक्षित के बारे में बता रहा था परिक्षित परिक्षित का जब जनम हुआ तो अपनी भें सुविद्रह कर खेए छोचक जानते होat चोचड की बोलते योद वहां चोचक होता है बेर बच्चें हो जाता है दलाला होता है पर परिक्षित को देखा, तो गर्मडा यूज़ित केते हैं कि एसा बच्चा मेरे पेरिवार पेडा हुआ है, कि पेडा होते के साथ में आल्ती-पाल्ती मार करके बैठ गया, और परिक्षित कर रहा है, देख रहा है दर दर, कि वो का एं, जो मुझे मिला था गरो में, वो त तो सुझी कहते हैं रिशियो, विदुर जी ने द्रिष्ट राज को उपदेश दिया, जो तुम्हारे पुल में बेटा बचा है, वो अभी भी नहीं मान रहा है, पूरे खतम हो चुके हैं, उसके बावजूद भी अपनी हरकतों से बाज नहीं चाह रहा है, रांचा ग्रह में आग लगा दी है, और पांडवों को एक एकर के मानना चाह रहा है, विदुर जी कहते हैं कि द्रिष्ट राज पूरे विश्विश्य से अगर किसी देश को हानी पहुंच सकती है, यह पूरे देश को खत्रा पहुंचा रहा है, उस देश को चाहिए पूरे देश में कोई ऐसा राज्य है जिसको पूरे देश को खत्रा है तो राज्य को निश्ट कर दो राज्य में कोई ऐसी तैसील है तैसील में कोई ऐसा गाउं है गाउं में ऐसा कोई घर है कि पूरे गाउं को चती पहुंच सकती है तो उस गर को निश्ट कर दो ग जहने लगे कि आपका जो पुत्र है जुरुदन उराक्षस है उसको आप क्या करना है प्रहू का बजन करो कि ऐसा उपदेश दे रहे ते विदुर जी तो विदुर जी कोई सवास से बाहर निकाल दिया तो मेरा मंत्री होकर कि मेरे खलापी सडेंद रहता है मेरे माता पेता को बढ़काता है चले यहां से निकल जा पर जा रहा हूं कौन रहना चाहता है तो अधर रिष्ट राज और गांदारी को उपदेश दिया तो उनकी समझ में आई और उन्होंने भी ब्रहु का बजन किया अधर श्रीक क्रिश्ण द्वारका गये थी तो अर्जन भी साथ में गए ते और जब आपस में यद्वन्सी लड़ने लगे और भगवान श्रीक क्रिश्ण भी दरहादाम को चले गए तो अड़िहुं गोपियों को लेकर के आ रहे थे तो बगवान स्वेम गोप बन के आये थे यह का अंतिम दिवश आये गी फश्य को गोप बन करके आये और गोपियों को फूट लिया क्जो कि बगवान किसी कम्मै नहीं छोड़ती गमन्द नहीं चोड़ते हैं उनको अलमान आ गया देखो मैं गंडवधारी अर्जुन भगवान सीक्रिश्न को अयुद्या छोड़ने गया मेरे भाई युदिश्ट्र ने मुझे भेजा था कि जाओ साथ में कनिया अके ले जा रहे हैं जिसने पूरा महवारत जितवा दिया उस पर संसे किय जा रहा है तो भगवान सीक्रिश्न खुद को बन के आये थे इसलिए कहा है कि समें समें की बात है समें बड़ो बल्वान समें समें की बात है समें बड़ो बल्वान भीलन लूटी दो पिका वही अरजुन वही बाड भजमन नारायर स्रीमन नारायर भजमन नारायर स्रीमन नारायर स्रीमन नारायर कि समय की बाड थे इसलिए समी इसलिए अरज वही दो वही बाड़े बड़ो मैंथ इंद्र नारायर तो समय समय की बात है कर दो